दो अनाथ भाई बहन और एक pari ki kahani. एक गांव में बंटी और बबली नाम के दो अनाथ भाई बहन रहते थे। उनका इस दुनिया में कोई नहीं था, क्योंकि उनके माता पिता का कुछ समय पहले देहांत हो चुका था। एक दिन उनके पास उनके मामा आए और उन्हें अपने साथ घर ले गए। अब वो अपने मामाजी के साथ उनके घर पर रहने लगे। उनकी मामी उन दोनों बच्चों से चिढ़ती थी और वो उनसे घर का सारा काम करवाती थी, और इतना काम करवाने के बाद भी बेचारे दोनों भाई बहनों को पेट भरकर खाना भी नहीं देती थी। मगर दोनों भाई बहन का मामा उन दोनों बच्चों से खूब प्यार करता था। मामी को ये सब बिल्कुल भी पसंद नहीं था और इस कारण अक्सर दोनों में लड़ाई भी होती रहती थी। मगर मामा अपनी पत्नी की जिद के आगे बेबस था। मामी उन दोनों बच्चों को अपने घर से भगाना चाहती थी। मामी का बस नहीं चलता था, नहीं तो वह बच्चों को कहीं दूर जंगल में छोड़कर आ जाती। एक दिन मामी ने उन दोनों बच्चों को जंगल में छोड़ने का प्लान बनाया। इसके लिए उसने अपने पति से बात की तो वह बहुत नाराज हुआ। उसने उसे ऐसा करने से रोकने की बहुत कोशिश की, मगर उसकी पत्नी ने उसकी एक न सुनी। उन दोनों की बातों को बबली ने चुपके से सुन लिया था। अगले दिन मामा मामी दोनों बच्चों को साथ लेकर जंगल में घूमने के बहाने ले गए और रास्ते में खूब मीठी मीठी बातें की। बबली अपनी मामी की इस चालाकी को पहले ही भांप चुकी थी, इसलिए वह अपने साथ कांच की कुछ गोलियां साथ लेकर आई थी, जिन्हें वह रास्ते में बिखेरती जा रही थी। जंगल में काफी दूर जाने के बाद दोनों बच्चे थककर सो गए और मामा मामी उन्हें उसी हाल में छोड़कर जंगल से घर वापस आ गए। जब दोनों बच्चों की नींद खुली तो वहां उनके अलावा कोई भी नहीं था। बबली समझ गई कि मामा मामी उन्हें जंगल में अकेला छोड़कर चले गए हैं। बबली ने अपने भाई से कहा, तुम चिंता मत करो, हम घर जरूर पहुंचेंगे। आओ मेरे पीछे पीछे चलो। और वह दोनों अपनी बिछाई हुई कांच की गोलियों को देखते हुए घर की ओर लौट आए। दोनों को घर आते देखकर मामी को बहुत गुस्सा आया, मगर वह चालाकी से उनसे कहने लगी, अरे बच्चों, तुम जंगल में कहाँ रह गए थे? मैंने तुम्हें बहुत तलाश किया और यहाँ मैं कितनी परेशान हो रही थी। चलो अच्छा हुआ तुम सही सलामत घर लौट आए हो। मामी अब अपने मन में पहले की अपेक्षा और ज्यादा गुस्से में भरी हुई थी, इसलिए अब उन दोनों बच्चों से पहले से ज्यादा काम कराने लगी और दुख भी देने लगी। इस बार मामी ने उन दोनों को घर से बहुत दूर जंगल में छोड़ने का प्लान बनाया।
और अगले दिन फिर अपने पति के साथ मिलकर दोनों को जंगल में घुमाने के बहाने लेकर जाने लगी। बबली को पहले की तरह मामी की चालाकी फिर समझ में आ गई। वो जानती थी कि मामी इस बार कुछ बड़ी साजिश करना चाहती है, लेकिन इस बार बबली के पास पहले की तरह कांच की गोलियां नहीं थी। लेकिन उसने अपने पास कुछ चने रख लिए और रास्ते में उन्हें बिखेरती चली गई। घने जंगल में पहुंचने के बाद मामी मीठी मीठी बातें करने लगी और उसकी मीठी मीठी बातें सुनकर दोनों बच्चों को जल्दी ही नींद आ गई और दोनों बच्चे गहरी नींद में सो गए। सोने के बाद मामा मामी दोनों बच्चों को वहीं छोड़कर घर आ गए। शाम को जब दोनों बच्चों की नींद खुली तो उन्होंने घर जाने के लिए फिर वही तरीका आजमाया, लेकिन इस बार उन्होंने रास्ते में जो चने बिखेरे थे उन्हें तो जंगल के पक्षियों ने चुन लिया था। अब रास्ता मिले तो कैसे मिले, इसलिए वह रास्ते की तलाश में इधर उधर भटकने लगे और चलते चलते एक खंडहर में पहुंच गए। दोनों बच्चों को काफी डर लग रहा था, इसलिए दोनों बच्चे जाकर एक कोने में छुप गए। थोड़ी देर बाद वहां पर एक भयानक से चेहरे वाली एक बुढ़िया नजर आई, जो उसी घर की ओर आ रही थी। और जैसे ही वह अंदर पहुंची तो दोनों बच्चे उस बुढ़िया को देखकर और भी डर गए, क्योंकि वह बुढ़िया दिखने में एकदम डरावनी लग रही थी, जिसके बड़े बड़े नाखून, बड़ी बड़ी आंखें और बड़े बड़े बिखरे हुए बाल थे। उसने बच्चों से कहा, मेरी इजाजत के बिना तुम यहाँ क्या कर रहे हो? अब तुम मेरी कैद में हो, इसलिए अगर जान प्यारी है तो मैं जैसा कहती हूँ वैसा ही करना होगा, नहीं तो मैं तुम दोनों को मार डालूंगी। दोनों बच्चे उसकी इस बात से बहुत डर गए और जैसा वह कहती वैसा ही करने लगे। बुढ़िया ने बंटी को एक पिंजरे में कैद कर दिया और लड़की से बहुत काम कराने लगी। एक दिन बुढ़िया ने बबली को जंगल में लकड़ियां लेने भेजा। बबली लकड़ियां इकट्ठा करते करते बहुत दूर चली गई। बबली को चलते चलते एक बहुत बड़ा पेड़ दिखाई दिया। वह बहुत ही रहस्यमयी पेड़ था। उस पेड़ पर परियां रहती थीं। उस पेड़ की आबो हवा कुछ ऐसी थी कि वहां हर पशु पक्षी रहना चाहता था। वहां पर बहुत अच्छे अच्छे पंछी उड़ रहे थे और वहां मोर भी नाच रहे थे। बबली चलते चलते थक चुकी थी। उसने जब पेड़ को देखा तो बबली वहां आराम करने के लिए चली गई और वहीं बैठे बैठे अपनी परेशानियों को सोचकर रोने लगी। पेड़ के ऊपर बैठी हुई परी बबली को देख रही थी। जब उसने बबली को रोते हुए देखा तो परी उसके पास आकर बोली, बेटी तुम्हें क्या परेशानी है, मुझे बताओ, मैं अभी सब ठीक कर दूंगी। बबली ने जब परी के सफेद कपड़े और उसके हाथ में जादू की छड़ी को देखा तो वह समझ गई कि वह एक परी है, क्योंकि उसने बचपन में अपनी माँ से कई सारी परियों की kahaniyan सुन रखी थी।
कि परियां बहुत दयालु और चमत्कारी होती हैं, इसलिए अब उसमें हिम्मत भी आ गई थी। परी ने जब बार बार बबली से अपनी परेशानी बताने को कहा तो बबली ने परी को सब बता दिया। वहां बैठी सभी परियों में से परियों की रानी को उस बच्ची पर बहुत दया आई। वो उसके पास आकर बोली, बबली तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हारे भाई को बचाऊंगी। लो अब मैं तुम्हें तुम्हारे भाई को उस बुढ़िया की कैद से आज़ाद कराने का उपाय बताती हूँ, ताकि तुम सही सलामत अपने घर लौट कर जा सको। उसके बाद परी ने कहा, जब वो बुढ़िया सुबह नहाने लगे तब उस पर तुम गर्म पानी उड़ेल देना, वह बुढ़िया वहीं पर तुरंत मर जाएगी। उसके बाद उस बुढ़िया की चारपाई पर रखे तकिए के नीचे पिंजरे की चाबी रखी होगी, जिससे तुम अपने भाई को आज़ाद करा लेना। उसके बाद उस पिंजरे के नीचे सोने की मुहरों से भरा संदूक रखा होगा, उसे लेकर तुम दोनों पास की नदी किनारे चले जाना। वहां तुम्हें एक हंस दिखाई देगा और वो तुम्हें देखकर अपने पंख फैलाएगा। फिर तुम दोनों उस पर बैठ जाना, हंस तुम दोनों को अपने घर पहुंचा देगा। ये सुनकर बबली बहुत खुश हुई। अगले दिन जब बुढ़िया नहाने बैठी तो बबली ने पहले से ही रखा गर्म पानी बुढ़िया पर उड़ेल दिया और बुढ़िया तुरंत ही मर गई। इसके बाद उसने तकिए के नीचे से चाबी निकालकर पिंजरे का ताला खोला और अपने भाई को आज़ाद करा लिया। अब दोनों भाई बहन बहुत खुश थे। उन्होंने पिंजरे को हटाकर मुहरों से भरा बक्सा निकाला और उसे लेकर दोनों नदी किनारे पहुंच गए। वहां पर उन्हें एक हंस पानी में तैरता दिखाई दिया और जब वो उसके पास गए तो हंस ने उन्हें देखकर अपने पंख फैला लिए। इसके बाद दोनों हंस की पीठ पर बैठ गए और हंस ने उन्हें उनके घर पहुंचा दिया। वहां पर दोनों बच्चों को देखकर मामा को बहुत खुशी हुई और बच्चों को गले लगाकर बहुत रोया। मामा ने अपनी गलती की दोनों से क्षमा मांगी और कहा कि तुम्हारे जाने के बाद मैंने तुम्हारी मामी को घर से बाहर निकाल दिया है। ये सुनकर दोनों बच्चों को बहुत दुख हुआ और उन्होंने सोने की मुहरों का संदूक अपने मामा को देकर बोले कि उन्हें मामी के बिना ये घर सूना सूना सा लग रहा है। दोनों बच्चे घर के बाहर बने चबूतरे पर बैठी मामी के पास गए और हाथ पकड़कर अपने साथ उन्हें घर ले आए। ये देखकर मामी खूब रोई और दोनों बच्चों को गले लगाकर कहने लगी, बच्चों मुझे माफ कर दो, मैंने तुम दोनों को बहुत दुख दिए हैं, लेकिन मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है। आज से मैं तुम दोनों की मामी नहीं, माँ बनकर रहूंगी और तुम दोनों को बहुत प्यार करूंगी। इसके बाद अब वो दोनों बच्चों से बहुत प्यार करने लगी और उनकी माँ बनकर रहने लगी। दोस्तों, अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करें।
और अगर आपको मोटिवेशनल वीडियो stories video देखना पसंद है तो आप Storycade चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि लेटेस्ट video का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। Thank you for watching.